Friends, welcome to my YouTube channel SSC exam preparation. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं maths के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सेट के साथ। यहाँ पर हम आपसे पूछेंगे maths के मोस्ट इंपॉर्टेंट छः क्वेश्चंस, जिसमें से कम से कम आपको यहाँ पे सभी सवालों के जवाब जितना जल्दी से जल्दी हो सके कम से कम समय में देने हैं। आपको मैं बता दूं, ये सभी क्वेश्चंस बार बार पूछे जाने वाले हैं। एसएससी सीजीएल हो, रेलवे NTPC हो, ग्रुप डी हो या फिर UP SI या फिर अदर एग्जाम, सभी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर से ज़रूर पूछा जाता है। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, एक प्रयोगात्मक परीक्षा में हरि ने कुल पूर्णांक के 80% से 8 अंक कम प्राप्त किए थे तथा राजीव ने कुल पूर्णांक के 70% से 5 अंक अधिक प्राप्त किए, फिर भी राजीव के प्राप्तांक हरि से 2 कम रहे। राजीव का कुल प्राप्तांक कितना है? कह रहा है एक प्रयोगात्मक परीक्षा हुई, उसमें हरि ने कुल पूर्णांक के 80% से 8 अंक प्राप्त किए, 80% से 8 कम अंक प्राप्त किए और यह जो अंक था वो राजीव के कुल पूर्णांक के 70% से 5 अंक अधिक राजीव ने प्राप्त किए। लेकिन कह रहा है फिर भी राजीव के प्राप्तांक हरि से 2 कम रहे, तो हसी का हरि का प्राप्तांक था 80% माइनस दो माइनस आठ, इससे 2 कम हो गया राजीव का प्राप्तांक यानी 70% प्लस 5। अब हम इसे आसानी से निकाल सकेंगे, 80% माइनस टेन इक्वल टू 70% प्लस 5, यहाँ पे आपका हो गया 10% इक्वल टू 15। तो आपसे पूछ रहा है हरि राजीव के बारे में, तो राजीव का 70% प्लस 5 है, तो 10% इक्वल टू अगर फिफ्टीन, फिफ्टीन है तो 70% इक्वल टू हो जाएगा 15 मल्टीप्लाई बाई 7 यानी 105। तो हरि के प्राप्तांक हो गए 105 प्लस 5 यानी कि 110, ऑप्शन नंबर बी। तो आपने देखा कितनी आसानी से ये क्वेश्चन आपके लिए हो गया। 80% से 8 अंक कम थे हरि के और राजीव के थे 70% से 5 अंक अधिक, लेकिन कह रहा था राजीव के अंक हरि से 2 कम थे। उसके बाद हमने इक्वेशन सेट किया, आपका आसानी से बन गया। नेक्स्ट है सवाल नंबर 2, एक उत्सव में उपस्थित महिलाओं तथा पुरुषों का अनुपात 3:2 था और 20 और पुरुषों के आने पर इस अनुपात के पदों के क्रम में पारस्परिक परिवर्तन हो गया। उत्सव में उपस्थित महिलाओं की कुल संख्या कितनी है? कह रहा है एक उत्सव हुआ जिसमें महिलाओं और पुरुषों का अनुपात 3:2 था, मैन और वुमेन का अनुपात कितना था? 3:2 था। अब कह रहा है 20 और पुरुषों के आ जाने के बाद 20 और पुरुष आ जाते हैं, तब यहाँ पे सॉरी मैन एंड वोमेन आपका उल्टा हो गया, यहाँ पे आपका वोमेन होगा और यहाँ पे मैन होगा। कह रहा है थ्री रेशियो टू था, 20 और पुरुष आने के बाद यह अनुपात उलट के टू रेशियो थ्री हो गया। अब आपको क्या करना है, आपने देखा कि 20 और पुरुष आए हैं लेकिन महिलाएं तो उतना ही रह गए, लेकिन हमने देखा यहाँ पे 3 महिलाएं यहाँ पे 2 महिलाएं, तो हम दोनों को इक्वल करेंगे। पहले वाले इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई किया, दो से मल्टीप्लाई किया दूसरे वाले को थ्री से, तो ये हमारा इक्वल हो जाएगा तो सिक्स रेशियो फोर और यहाँ पे हमारा हो गया सिक्स रेशियो नाइन। कह रहा है ऐसा करने पर बीस ज़्यादा पुरुष के आने पर ऐसा हुआ था, लेकिन यहाँ पे हमने देखे पाँच ही ज़्यादा पुरुष आए, यानी फाइव इक्वल है किसके, तो ट्वेंटी के। तो आपसे पूछ रहा है महिलाओं की कुल संख्या यानी सिक्स के बारे में, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सवाल नंबर तीन, ए बी सी एक साझेदारी में व्यापार शुरू करते हैं। ए द्वारा पूंजी का एक बटा छः भाग, बी द्वारा पूंजी का एक बटा चार भाग तथा शेष सारी पूंजी सी द्वारा निवेश की जाती है। ए बी तथा सी का वार्षिक लाभ किस अनुपात में मिलेगा? करा ए बी और सी तीनों एक साथ व्यापार कर शुरू करते हैं। ए जो है पूंजी का एक बटा छः भाग लगाता है। हम मान लेते हैं कि पूरा पूंजी एक था, तो ए अगर उसका एक बटा छः लगाए और बी उसका एक बटा चार लगाए और कह रहा है बाकी जो पूंजी है वो सी लगाया, तो बाकी हमारे पास पूंजी कहाँ कितना बचा, one by six plus one by one four तो लग गया, तो ये हमारा हो गया कितना बारह, तो टू प्लस थ्री यानी कि फाइव बाई ट्वेल्व पूंजी लग गया। तो बचा एक में से फाइव बाई ट्वेल्व को घटाएंगे तो सेवन बाई ट्वेल्व पूंजी। अब हम इसमें क्या करेंगे, आपसे पूछ रहा है वार्षिक लाभ किसका अनुपात में मिलेगा, तो सबसे पहली बात रेशियो कभी फ्रैक्शन में नहीं होता है, तो हम इसे चेंज करेंगे। एलसीएम लिया ट्वेल्व, ट्वेल्व से सभी में गुना किया तो two ratio three ratio seven, यही आपका आंसर हो जाएगा इनके वार्षिक लाभ का अनुपात। नेक्स्ट है सवाल नंबर चार, दो पात्रों ए तथा बी में क्रमशः चार अनुपात तीन और पाँच अनुपात तीन के अनुपात में अम्ल तथा जल है, तो इन मिश्रणों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि पात्र सी में मिलने वाले नए मिश्रण में अम्ल तथा जल तीन रेशियो दो के अनुपात में हो। कह रहे दो पात्र था ए और बी, इनमें हम हमें बताया कि अम्ल तथा जल का रेशियो दे दिया है। अब कह रहे हम ऐसा क्या करें कि थ्री रेशियो टू बन जाए, तो हम दोनों में या तो अम्ल देख लेते हैं या तो जल देख लेते हैं। पहले वाले में फोर रेशियो थ्री है अम्ल तथा जल का अनुपात, यानी कि अगर हम अम्ल की बात करें तो फोर डिवाइडेड बाई सेवन है और दूसरे में हमारा फाइव डिवाइडेड बाई एट है, और हमसे कह रहा है हमें इसे बनाना है थ्री डिवाइडेड बाई फाइव। अब हम इसे एलिगेट कर लेंगे, एलिगेट करेंगे तो five by eight minus three by five हमें करना पड़ेगा, तो five by eight minus three by five आपका हो जाएगा कितना, तो वन बाई फोर, जबकि four by seven minus three by five करेंगे तो one by thirty five, sorry one by forty and one by thirty five. अब हम इसे रेशियो करेंगे तो ये हमारा हो गया आठ पचे चालीस और सात पचे पैंतीस, यानी seven ratio eight, option number B. इसमें हमने क्या किया कि हमें पता था कि एक पात्र में फोर रेशियो थ्री है, अम्ल है और ये हमारा कितना है, जल है। अब हमें इसे अम्ल निकालना है, टोटल अमाउंट है सेवन, तो फोर डिवाइडेड बाई सेवन। इसी तरीके से हमने सारे में क्या आसानी से आंसर निकल गए। नेक्स्ट है सवाल नंबर पाँच, दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक धातु का गोला पिघलाकर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या तथा तीन सेंटीमीटर ऊंचाई वाले कई छोटे शंकु में ढाल दिया गया है तो बने शंकुओं की संख्या कितनी होगी। कह रहा है एक गोला था जिसका त्रिज्या था दस दशमलव पाँच, अब इसे छोटे छोटे शंकुओं में ढाला गया जिसका त्रिज्या तीन दशमलव पाँच और ऊंचाई तीन तीन सेंटीमीटर है। तो आपसे पूछ रहा है इस प्रकार कितने शंकु बनेंगे। तो आप सभी को पता है कि हमें इसे निकालने के लिए क्या करना है, हमें दोनों के आयतन में डिवाइड कर लेने हैं, उतना ही हमारा संख्या होगा। तो गोला कितना हो गया, तो four by three pi r cube होता है, तो four by three pi ten point five का क्यूब, तो हम इसे कह सकते हैं ten point five multiply by ten point five multiply by ten point five divided by आपका हो जाएगा कितना, तो one by three pi r square होता है, एच होता है, तो वन बाई थ्री पाई और ये हमारा हो जाएगा three point five three point five और ये हमारा हो गया थ्री। पाई से पाई कैंसिल हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया और ये हमारा थ्री टाइम्स गया, इधर भी थ्री टाइम्स गया और थ्री से हमने एक थ्री कैंसिल कर दिया और पॉइंट यहाँ पे था तो हमने इसे नीचे टेन कर दिया और ये ये हमारा हो गया इक्कीस और यहाँ पे पाँच दो ना दस, दो दो ना चार, तो चार तीन दो ना छः, इक्कीस छक्का एक सौ बत्तीस हो जाएगा और यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पे 21 है और 3 है और 2 है, तो 21 छक हमसे पूछ रहा है तो 21 छक 126 हो जाएगा। यहाँ पे आपका हो गया ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है सवाल नंबर 6, पी तथा क्यू दो ऐसे वृत्त के केंद्र हैं जिनकी त्रिज्या क्रमशः 9 सेंटीमीटर तथा 2 सेंटीमीटर है। पी क्यू बराबर 17 है। आर एक अन्य वृत्त का केंद्र है जिसकी त्रिज्या एक्स है। अगर उपर्युक्त दोनों वृत्त को बाहर से स्पर्श करती है तो P R Q R 90 degree है, तो एक्स की वैल्यू कह रहा है पी और क्यू क्या है, दो वृत्त हैं, दो रे दो हमारे क्या है सर्कल हैं और वो कौन कौन से हैं, तो पी एंड क्यू है। चलिए देखते हैं, सबसे पहले अब हमें सर्कल बना लेने हैं। पी और क्यू कह रहा है कि दो सर्कल हैं, इस तरीके से हमारा पी सर्कल हो गया। अब यहाँ पे फिर से हमारा एक और सर्कल है, चलिए अब उसे बना लेते हैं और ये हमारा हो गया क्यू सर्कल। हमने देखा दो सर्कल हैं और क्यू सर्कल जो है थोड़ी सी बड़ी है, सॉरी पी पी सर्कल जो है थोड़ी सी बड़ी है। दोनों की आपको त्रिज्या दे के गई है। अब त्रिज्या आपको दिख रही है कि त्रिज्या क्या है, आपको यहाँ पे आसानी से पता चल गया कि त्रिज्या जो है दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो ये हमारा कितना आता है, तो ग्यारह, जबकि कह रहा है पी क्यू इक्वल टू सत्रह है, यानी दोनों वृत्त सटे हुए नहीं है। यहाँ पे से अगर हमने इस वृत्त को बनाने की कोशिश की है, यहाँ पे हमारा एक जो है रेडियस बनेगा और इसे हम पी नाम देंगे और यहाँ पे के रेडियस को हमने क्यू दिया। अब कह रहा है पी क्यू कितना है, तो पी की त्रिज्या है 9 सेंटीमीटर, क्यू की त्रिज्या है 2 सेंटीमीटर और टोटल हमारा कितना हो गया, तो ये हमारा हो गया 17 सेंटीमीटर। अब करा आर दूसरा वृत्त है जो कि उपर्युक्त दोनों वृत्त को टच भी करती है। आर दूसरा वृत्त है जो कि उपर्युक्त दोनों वृत्त को टच करती है। तो चलिए देख लेते हैं अब आर को। आर इस तरीके से दोनों वृत्त को टच करेगी। आपका बन गया, थोड़ा सा ये ऊपर जाएगा, ये आपका हो गया आर। अब हमसे आर भी बन के तैयार हो चुका है। अब आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। चलिए देखते हैं, अब हम इसे आर को भी बना लेते हैं। हमने यहाँ से बना लिया आर।
अब कह रहा है यहाँ पे आर की जो वैल्यू है वो कितनी है, पी आर क्यू की वैल्यू 90 दे के रखी थी और आर की त्रिज्या आपसे बोल रखा है कितना कि एक्स है। अगर आर की त्रिज्या एक्स है और पी की त्रिज्या है 9 और क्यू की त्रिज्या है 2 और यहाँ पे भी आर की एक्स, तो हम कह सकते हैं क्योंकि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता है तो पी क्यू का स्क्वायर इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा पी का पी आर का स्क्वायर प्लस आर क्यू का स्क्वायर। अब हम इसे बना लेंगे आसानी से, जैसे ही हम इसे बनाने की कोशिश करेंगे तो पी क्यू कितना हो गया, तो 17 का square, P Q equal to 17 का स्क्वायर, पी आर इक्वल टू हमारा हो जाएगा नाइन प्लस एक्स का स्क्वायर, जबकि आर क्यू इक्वल टू हो जाएगा टू प्लस एक्स का स्क्वायर। तो ये हमारा हो गया two hundred eighty nine equal to, अब हम इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे eighty one plus x square plus eighteen x, इस तरीके से टोटली सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी सिक्स एंड माइनस सेवनटीन। अब आपको पता है माइनस में कभी भी नहीं हो सकता है रेडियस, तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, तो सिक्स हो जाएगी। यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, तो सिक्स हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी में चला जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Then bye and thanks for watching this video.